अगर आपके पास है 20K रुपीज और आपको नॉर्मल गेमिंग करनी है, जैसे कि GTA 5 खेलना है नॉर्मल सेटिंग पे, फ्री फायर खेलना है या फिर इत्यादि गेम्स खेलनी है, तो डेफिनेटली आप एकदम बेस्ट वीडियो पे पहुंच चुके हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो में हम बनाने वाले हैं एक बेस्ट pc build जो कि 20K रुपीज के अंदर होने वाला है, जिसके अंदर आप नॉर्मल गेमिंग कर सकते हो। स्टूडेंट्स के लिए ये बढ़िया पीसी होने वाला है और भाई डे टू डे लाइफ के कार्य भी इस पे आप संपन्न कर सकते हो। उससे पहले एक जरूरी सूचना, हम ऐसे pc build की वीडियोस बनाते रहते हैं, तो अगर आपको भी ऐसे pc build की वीडियोस देखनी है और ऐसे पीसी प्रोडक्ट्स की वीडियोस देखनी है तो डेफिनेटली आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलो यार इस pc build की वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और बात करते हैं अपने पीसी के बारे में। डेफिनेटली इसके अंदर हमने काफी ज्यादा रिसर्च लगा के यार एक बढ़िया पीसी सेट करा है जो कि एक AMD pc build होने वाला है। चलो यार सारी Components की बात करते हैं। तो यार सबसे पहले हम बात करते हैं अपने मेन चीज की, जो कि होने वाला है भाई डेफिनेटली सीपीयू। तो यार जहां पर हमने चूज करा है AMD की तरफ से आने वाला एपीयू, जो कि होने वाला है AMD Ryzen 3 3200G with Radeon Vega 8 graphics यार, जिसका मतलब जो है कि आपको इसके साथ भाई ग्राफिक कार्ड लगाने की जरूरत नहीं है, जिसके कारण अपना बजट काफी अच्छा होने वाला है। इसकी कीमत होने वाली है भाई छह हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। और इसकी कॉस्ट की बात करें तो आपको इसके अंदर चार कोर्स दिन को मिल जाते हैं। बट अगर आप इसको ज्यादा डिटेल्स के अंदर जानना चाहते हो तो लिंक इन डिस्क्रिप्शन। अभी नेक्स्ट कंपोनेंट की बात करते हैं जो कि होने वाला है डेफिनेटली अपना Motherboard. और Motherboard में हमने कौन सा Motherboard चूज करा है, तो Motherboard में हमने चूज करा भाई एमएसआई की तरफ से आने वाला Motherboard, जिसका मॉडल होने वाला है भाई MSI
M S I B four fifty pro.
Motherboard, जो कि यार एकदम बढ़िया होने वाला है। इसके अंदर आपको दो Ram स्लॉट देखने को मिल जाएंगे। इसके अंदर आप M dot two S S D भी लगा सकते हो। चार इसके अंदर आपको साटा स्लॉट मिल जाते हैं और बाकी नेसेसरी पोर्ट भी इसके अंदर दिए हुए हैं। अब इसकी कीमत की बात करें तो यार आपको अमेज़न पर देखने को मिल जाएगी। अभी नेक्स्ट कंपोनेंट की बात करते हैं जो कि होने वाला भाई Ram. तो यार Ram में हमने चूज करी है भाई XPG की तरफ से आने वाली एट जीबी की स्टिक, जो कि एकदम बढ़िया होने वाली है, थर्टी टू मेगाहर्ट्ज की साथ आती है भाई, और इसकी कीमत है भाई सत्रह सौ सत्तर रुपए अमेज़न पर। अभी बात कर लेते हैं अपनी Storage की, तो जहां पर यार मैंने बजट को कट करते हुए ना, जहां पर Storage थोड़ी कम ली है, जो कि टू फोर्टी जीबी की साटा एसएसडी है, जो कि आपको लगभग उन्नीस सौ नब्बे रुपए की अमेज़न पर देखने को मिल जाएगी। आप इसकी जगह पर एचडीडी के साथ जा सकते हो, बजट के हिसाब से आप इसको मैनेज कर सकते हो। अभी बात कर लेते हैं अपने PSU और Cabinet के बारे में। तो जहां पर यार हमने चार सौ वाट की PSU ली है, जो कि आती है एंट ई स्पोर्ट्स की, मॉडल है B S four hundred L, non modular high efficiency वाली PSU है, और इसकी कीमत की बात करो तो आपको एक हजार पचासी रुपए दिन को मिलने वाली है। अभी बात कर लेते हैं अपनी Cabinet की। Cabinet में यार हमने बढ़िया सा Cabinet चूज करा है, जिसकी कीमत इक्कीस सौ निन्यानवे रुपए होने वाली है, और जो कि आता है एंट ई स्पोर्ट्स की तरफ से, जो कि ग्यारह सौ मिड टावर इसका मॉडल नंबर है। अपने सिस्टम के हिसाब से एकदम बढ़िया लुक भी देने वाला है। बट अगर आपका कोई और Cabinet पसंद आए तो आप उसके साथ जा सकते हो। तो ये था भाई अपना बढ़िया सा बिल्ड। आपको कैसे लगी वीडियो बताना जरूर कमेंट करके। आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, और नीचे कमेंट जरूर से करें अपनी राय, ताकि यार अपने को थोड़ा पता चले कि आप इसके बारे में क्या सोचते हो। धन्यवाद।